जहां शंकर भगवान की जला धारी में से पानी नीचे बैठा है समझ लेना जरा अच्छे से हो जैसे ये गोल जला धारी है ये शिवनिंग है यहां से पानी नीचे बैठा है जब पिशेश कोई दुख माली बात आ जाती है या कोई तकलिफ खड़ी हो जाती है बहुत बड़ी अगर कोई तकलिफ खड़ी हो जाती है तो शिवनिंग के इस परशी की जगा जहां से पानी बैठा है जाता है ये गोल और यहां से जो भगवान के चरण है जहां से पानी नीचे गिरता है समझ रहे होना सब लोग उस इस्थान पर अपनी जो ये हतेली होती है इस हतेली को कुछ देर लगा लिया जाता है कौन सा इस्थान जहां से शिबलिंग पर जल चड़ा ये जलाधारी में गोल घूमा घूम के जहां चरण से नीचे जाता है वहां कुछ देर के लिए इस हतेली को लगा लिया जाता है अपनी हाथ की सीज़े हाथ की हतेली को लगा लिया जाता है और देवदी देव महादेव का या तो पंचाक्छर मंतर या शड़ाक्छर मंतर या श्री श्रिवाय नमस्तू इस मंतर का या महमर्तुण्जे मंतर का इसमरन तद्लियो जाता है और दिल की बाद भगवन शिव से कह दी जाते है कहे कर दो जिन, ज्यादा से ज्यादा तीन लें ज्यादा से ज्यादा पांच दिल देगी बस छटे दिन की जरुवत नहीं पड़ेगी बाबा रास्ता खोल देगा और कारे सबसे पढ़ेगी दिल की बात कहोशी